नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Shomu's Biology के और एक हेल्थ कंसर्न video में। आज इस video में हम बात करेंगे doxycycline hyclate के बारे में। Doxycycline hyclate 100 milligram. Doxycycline एक एंटीबायोटिक है। Doxycycline में जो सॉल्ट कॉम्पोजिशन है वो है doxycycline hyclate. Doxycycline hyclate 100 milligram मतलब 100 मिलीग्राम का ये दवा। और ये किस प्रकार की दवा है? एंटीबायोटिक है, मतलब ये बैक्टीरिया को मारेगा। एंटीबायोटिक का काम होता है जो पैथोजेनिक बैक्टीरिया उसको मारना, ताकि बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से जो सिम्टम्स आ रहा है वो ठीक हो जाए। अब बात करते हैं doxycycline hyclate की यूजेज के बारे में। Doxycycline दिया जाता है कुछ कुछ इन्फेक्शंस, जैसे कि स्किन की इन्फेक्शन में, अगर स्किन के ऊपर कोई भी तरीके का घाव हो जाए या फिर इन्फेक्शन हो उसके कारण। यहाँ पे दिया जाता है रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन में, मगर सांस तंत्र की कोई भी तरीके का बैक्टीरियल इन्फेक्शन अगर है वहाँ पे हमको doxycycline hyclate दिया जाता है। आपको शायद पता होगा doxycycline का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हुआ था कोविड की सेकेंड वेव में, जब बहुत ज़्यादा रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन हो रहा था, बैक्टीरियल सेकेंडरी इन्फेक्शन हो रहा था। हालांकि कोविड तो वायरल इन्फेक्शन है, मगर उसके चलते इम्यून जो कॉम्प्रोमाइज कंडीशन बन रहा था शरीर में, सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो रहा था, वो रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन हो रहा था, तब जाके doxycycline बहुत ज़्यादा प्रिस्क्राइब किया गया। ठीक है, तो वहाँ पे इसीलिए रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में दिया जाता है। और सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ जो एस टी डीज होता है, एस टी आईज, वहाँ पे भी दिया जाता है। क्लेमाइडिया हो गया, सिफिलिस, गोनोरिया, ये सारे जो डिजीज़ है यहाँ पे भी doxycycline काफ़ी हद तक काम आता है। अब बात करते हैं doxycycline की मोड ऑफ एक्शन। ये एंटीबायोटिक है, पैथोजेनिक बैक्टीरिया मारेगा, मगर कैसे मारता है? बैक्टीरिया का जो प्रोटीन, बैक्टीरिया को भी प्रोटीन चाहिए जीने के लिए, जैसे कि हमको प्रोटीन चाहिए, एनर्जी चाहिए सर्वाइव करने के लिए, बैक्टीरिया को भी प्रोटीन चाहिए। Without protein bacteria can not survive. तो प्रोटीन तैयार करने का जो प्रोसेस है उसको वो रोक के रखता है, ताकि बैक्टीरिया प्रोटीन नहीं प्रोड्यूस कर पाए। अगर बैक्टीरिया प्रोटीन नहीं तैयार कर पाएगा तो ऑटोमेटिकली बैक्टीरिया ग्रो नहीं कर पाएगा, तो इस हिसाब से बैक्टीरिया मर जाएगा। अब बात करते हैं doxycycline hyclate की डोजेज के बारे में। देखो doxycycline hyclate, doxycycline 100 milligram का जो है ये एक या दिन में दो बार लेना होता है, वंस और ट्वाइस पर डे लेना होता है। अब बात करते हैं doxycycline के side effects के बारे में। तो हर प्रकार के एंटीबायोटिक के सिमिलर side effects जो कि नोजिया, उल्टी जैसा टेंडेंसी और डायरिया आता ही है। उसके अलावा स्किन सेंसिटिविटी कुछ कुछ लोगों में मौजूद होता है और फोटो सेंसिटिविटी भी हो सकता है, मतलब लाइट स्किन पे लगने से कुछ स्किन कलरेशन चेंज होना या सेंसिटिविटी चेंज होना, ये एक एक्स्ट्रा बहुत ही रेयर मगर एक फोटो सेंसिटिविटी हो सकता है doxycycline hyclate इस्तेमाल करने में।
अब बात करते हैं doxycycline hyclate 100 मिलीग्राम जो है उसकी इंडियन ब्रांड, एग्जाम्पल डॉक्सी वन बोल के आता है। डॉक्सी वन आपके सामने है, आपके सामने है माइक्रोडॉक्स बोल के आता है, माइक्रोडॉक्स, डॉक्सी वन, वाइब्रामाइसिन बोल के आता है, ठीक है, वाइब्रामाइसिन, ये तीन अलग अलग प्रकार के। और अपार्ट फ्रॉम दैट अगर doxycycline 100 हम बात कर रहे हैं, उसके साथ साथ कंबाइंड मेडिसिन आता है, कॉम्बिनेशन ड्रग जो बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया गया था कोविड की सेकेंड वेव में, वो है डॉक्स टी एस एल, जहाँ पे doxycycline भी था, उसके साथ साथ कुछ लैक्टिक एसिड बैसिलस भी दिया गया था। ना लैक्टिक एसिड बैसिलस बैक्टीरिया है, doxycycline एंटीबायोटिक है। अब पूछोगे देखो एंटीबायोटिक बैक्टीरिया एक साथ कैसे दिया जा रहा है, इसीलिए क्योंकि doxycycline लेने से अगर शरीर का अच्छा बैक्टीरिया जो है मर भी जाता है तो बाहर से हम वो लैक्टोबैसिलस जो अच्छा बैक्टीरिया वो सप्लीमेंट के तौर पे भी दे रहे हैं। तो अगर ये doxycycline ज़रूरतमंद की वो बैक्टीरिया को मार भी दे फिर भी अच्छा बैक्टीरिया वो रिप्लेनिश कर देगा। इसीलिए डॉक्स टी एस एल बहुत अच्छा चला मार्केट में, क्योंकि उसमें doxycycline भी आता है और लैक्टिक एसिड बैसिलस भी एज अ कॉम्बिनेशन आता है। आज के video के लिए इतना ही। आशा करते हैं video आपके लिए हेल्पफुल रहा। अगर video अच्छा लगा तो video को लाइक जरूर करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, कलीग के साथ, फैमिली मेंबर्स के साथ, ताकि उन्हें भी जानकारी मिले दवा के बारे में, एंटीबायोटिक्स के बारे में। और एंटीबायोटिक का जो, आ, सेवन है वो बहुत ही जांच के बाद ही करना चाहिए। Without proper requirement, without proper guidelines इस्तेमाल मत करें, क्योंकि ये अगर गलत इस्तेमाल करेंगे तो आप खुद की लाइफ को ही डेंजर में नहीं डालेंगे, बाकी सारे लोग जो कभी इस्तेमाल भी नहीं किए होंगे वो सारे लोगों की लाइफ में भी आप इसकी इम्पैक्ट आ सकता है। क्योंकि एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस एक बार किसी बैक्टीरिया की आ गया तो वो अगर हमारे सर्कुलेशन में आ जाता है, वो हमारे सिस्टम में आ जाता है, वो बाकी लोगों को इन्फेक्ट करता है, तो उनमें भी हमारे पास रहने वाले एंटीबायोटिक से कुछ काम नहीं होगा। और हमारे सामने ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं जो ड्रग रेजिस्टेंट बैक्टीरिया जैसे कि M R S A, methicillin resistant staphylococcus aureus, ऐसे बहुत सारे ड्रग, अ, रेजिस्टेंट बैक्टीरिया ग्रोथ हो चुका है। तो इसीलिए बहुत सावधान से यूज़ करें, प्रिस्क्रिप्शन के अलावा यूज़ मत करें, डॉक्टर के पास जाए और सही से जांच करने के बाद ही यूज़ करें और प्रॉपर कोर्स फॉलो करके यूज़ करें। दो लेने से, एक लेने से ठीक हो जाए तो उसको छोड़ दे, ऐसा बिल्कुल कतई ना करें। टोटल कोर्स जैसे आपको कहा गया है उसी को स्टार्ट से एंड तक फिनिश करें।